हाई फ्रेंड्स मैं मीना मेरे कीचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे सहजन के पत्ते से पराठा खाने में बहुती स्वाधिश्ट और हेल्दी रेस्पी है इसे आप कभी भी ब्रेकफास्ट में बना कर खा सकते हैं अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी तो मेरी वीडियो के नीचे लाइका बटन क्लिक कीजिए और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए बनाना सुरू करते हैं सहजन के पत्ते से पराठा सहजन के पत्ते से पराठा बनाने के लिए हमने यहाँ पर सहजन के पत्ते लिए हैं आग देख सकते हैं इसी तरह का पत्ता होता है अब हम पत्ते को इस तरह से साफ करेंगे इस तरह से यह आसानी से निकल जाता है इस तरह से साफ करने के बाद हमने पत्ते को अच्छे से धो लिया है अब हम पत्ते को महीन काट कर तैयार करेंगे देखिए इसी तरह से हम सारे पत्ते को काट कर तैयार करेंगे सारे पत्ते को हमने काट लिया है अब इसे हम बोल में उठा लेंगे पत्ते को हमने बॉल में ले लिया है अब इसमें हम दो कप गेहूं का आटा डालेंगे दो बड़ा चमज बेसन एक बड़ा चमज बारिक कटा हुआ हरा धनिया पत्ता एक छोटा प्याज बारिक कटा हुआ एक बड़ा चमच साबुत धनिया है जिसे हमने मिक्सी में डाल कर दरदरा पीस लिया है एक बड़ा चमच जीरा, जीरा के जगे आप अजवाइन का भी इस्तमाल कर सकते हैं दो हरी मीर्च बारिक कटी हुई एक बड़ा चमच हल्दी पाउडर नमक स्वाद के अनुसार एक चमच अद्रक का पेश्ट दो चमच तेल डालेंगे सारे सामगरी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे सारे सामगरी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और सौप्ट डो तैयार करेंगे देखिए सौप्ट डो हमारा तैयार है इसी तरह का सौप्ट डो होना चाहिए इतना डो तैयार करने में हमने आधा कप पानी का इस्तमाल किया है अब हम डो को ढखकर 15 मिनट के लिए रखेंगे सेट होने के लिए पूरे 15 मिनट हो गए हैं डो हमारा अच्छे से सेट हो गया है अब हम डो को एक बार और गूथेंगे डो को हमने गूथ लिया है अब इस में से हम छोटी सी लोई बनाएंगे डो में से थोड़ा सा डो लेंगे और इसी तरह से सारे लोई बनाकर तैयार करेंगे चकले पर सूखा आटा लगाएंगे लोई को रखेंगे और पतला बेल कर तैयार करेंगे यसी तरह से हम सारे पराठे को बेल कर तैयार करेंगे और तवे पर सेकेंगे पराठे को सेकने के लिए हमने तवे को अच्छे से गरम कर लिया है तबे को हम तेल से ग्रीस करेंगे आप चाहें तो घी का भी इस्तमाल कर सकते हैं पराठे को रखेंगे और अच्छा क्रीस्पी होने तक सेकेंगे ग्यास की आज को मीडियम रखेंगे पराठा एक साइट से से शेक गया है पलट लेंगे पराठे पर हम तेल लगाएंगे फिर से पलट लेंगे तेल लगाएंगे इसी तरह से हम पराठे को उलट पलट कर अच्छा क्रिस्पी होने तक सेकेंगे देखिए पराठा को हमने उलट पलट कर अच्छे से सेक लिया है पराठा हमारा अच्छा क्रिस्पी हो गया है अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे इसी तरह से हम सारे पराठे को सेख कर तयार करेंगे लीजे दोस्तों गर्मा गरम सहजन के पत्ते से पराठा बनकर तयार है आप देख सकते हैं कितनी अच्छी रेस्पी बनी है इसी तरह से आप भी बनाईए खाईए और कमेंट में बताईए कि मेरी रेस्पी कैसी बनी अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक केजिए और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए मिलते ही ऐसे ही एक नई रेस्पी के साथ धन्यवाद